Doctor Jitendra Kumar, principal director Nalanda Bal senior secondary school, Adarsh Nagar, Ballabhgarh. तो आपने बहुत ही अच्छा टॉपिक के ऊपर बोलने के लिए कहा है कि जो आजकल जो एग्ज़ाम का टाइम चल रहा है सीबीएसई के एग्ज़ाम भी बीस तारीख से स्टार्ट हैं और हरियाणा बोर्ड के भी ट्वेंटी फिफ्थ फेब से स्टार्ट हो रहे हैं। तो सभी, सबसे पहले तो मैं सभी विद्यार्थियों को शुभकामनाएँ देता हूँ। सभी टीचर्स को आग्रह करता हूँ कि बच्चों के ऊपर जो इस टाइम में, एग्ज़ाम के टाइम में जो बर्डन होता है, उसको दूर करने का काम करें। और सभी विद्यार्थियों को एक तरीका बताना चाह रहा हूँ कि एग्ज़ाम के टाइम में सभी विद्यार्थी अपने ऊपर बर्डन ना लें। जो भी आपने टॉपिक्स पहले पढ़े हुए हैं, उनको अच्छे से रिवाइज़ करें। और जो सबसे अच्छा तरीका लगता है, जो बच्चे कभी किसी भी तरीके से चीज़ों को ना भूलें तो सबसे अच्छा तरीका होता है लिख लिख के याद करना। जितना आप लिखेंगे, उतना अच्छे से आप उसको याद कर पाएँगे। लिख लिख के याद करने से जो मेमोरी होती है, वो परमानेंट हो जाती है। जब भी आप पढ़ाई के लिए बैठें, लगातार दो दो चार चार घंटे पढ़ाई ना करें, ज़रूर बीच में गैप लें, अपना स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। ऐसा देखा गया है कि बच्चे पढ़ाई के साथ साथ अपने स्वास्थ्य का ध्यान नहीं रखते हैं और एग्ज़ाम के टाइम में बीमार हो जाते हैं, जिसकी जिसकी वजह से उनकी परफॉर्मेंस पर फ़र्क पड़ता है। तो मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट भी करता हूँ और उन्हें सलाह भी देना चाहता हूँ कि अपने खान पीन का भी ध्यान रखें और पढ़ाई के साथ साथ एंटरटेनमेंट, खेल पर भी अपना ध्यान दें, थोड़ा एक दो घंटे खेल का भी निकालें, तभी आप अच्छे से कर पा, अच्छे से अपनी तैयारी कर कर, कर सकते हैं।
सर एक सवाल और है, ये किसी एक स्कूल के लिए नहीं, पूरे भारतवर्ष के स्कूलों के लिए सवाल है कि एग्ज़ाम के टाइम पर बच्चों से कह दिया जाता है स्कूल की तरफ से फ़ीस ना आने के कारण कि आपको एडमिट कार्ड नहीं दिया जाएगा, जबकि गलती या तो माँ बाप की है, स्कूल की है, इसमें छात्र की कोई गलती नहीं होती, लेकिन वो बिना वजह मानसिक तौर पर परेशान रहता है। इस पर आप क्या सुझाव देना चाहेंगे पेरेंट्स को और स्कूल को?
विनोद वैष्णव जी, जो आपने क्वेश्चन किया है, ये बिल्कुल रिलेवेंट क्वेश्चन है। इस टाइम में सबसे ज़्यादा जो दुविधा होती है वो पेरेंट्स के लिए और टीचर्स के साथ साथ प्रिंसिपल के साथ साथ बच्चों के लिए भी होती है, क्योंकि इसमें बच्चे की कोई गलती नहीं है कि वो फ़ीस कहाँ से सबमिट कराएगा। जो फ़ीस की ज़िम्मेदारी होती है पेरेंट्स की होती है। लेकिन प्राइवेट स्कूलों के सामने सबसे बड़ी दुविधा ये है कि स्कूल चलाने के लिए रिसोर्सेज़ की ज़रूरत होती है, लेकिन कुछ पेरेंट्स का ऐसा रवैया होता है पूरे पूरे साल की एक रुपया भी स्कूल में फ़ीस जमा नहीं होती है। ऐसे हालात में स्कूल कहाँ तक कॉम्प्रोमाइज़ करे। लेकिन ऐसा कोई भी प्राइवेट स्कूल नहीं है कि जो एडमिट कार्ड ना देता हो। हाँ, बच्चों को थोड़ा सा कह दिया जाता है ताकि वो अपने पेरेंट्स को जाके बोलें और स्कूल में फ़ीस सबमिट कराएँ पेरेंट्स। अगर इस तरीके से नहीं कहा जाएगा पेरेंट्स को तो स्कूल में एक रुपया भी फ़ीस जमा नहीं होगी। लेकिन मैं सभी स्कूलों की तरफ से कह रहा हूँ, कोई ऐसा प्राइवेट स्कूल नहीं है जो बच्चे को एडमिट कार्ड ना देता हो। सभी को एडमिट कार्ड मिलते हैं, लेकिन पेरेंट्स से भी मैं आग्रह करता हूँ कि स्कूल में आके प्रिंसिपल से, डायरेक्टर से, फ़ीस काउंटर पे आके मिलें, जो भी उनकी जायज़ समस्याएँ हैं उनको कंसिडर किया जाएगा और जैसे भी वो पैसा जमा करवाना चाहते हैं स्कूल में, उस तरीके से वो जमा करा सकते हैं।